अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि हम आपको art की बेसिक्स के बारे में इन्फॉर्म करेंगे, तो आज हम बैठे हुए हैं मशहूर artist ahmedhabib के स्टूडियो में और हम बातों बातों में उनसे ये पूछेंगे कि बेसिक art material क्या है, कहाँ से लिया जा सकता है और ये कि इसके इस्तेमाल का तरीक़ाकार क्या है। तो मिलते हैं ahmedhabib से। जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच। आज हम आपके खूबसूरत स्टूडियो में बैठे हुए हैं और हम थोड़ा सा ये जानना चाह रहे हैं कि ये जो बड़े-बड़े artist हैं जो बेहतरीन फ़न पारे बनाते हैं, ये एक्चुअल में क्या मटेरियल यूज़ करते हैं?
बहुत शुक्रिया समीना। आ, मैं समझता हूँ कि इंतहाई अहम टॉपिक पे हम इस वक्त बात करने जा रहे हैं, क्योंकि एक सोल्जर कितना भी जज्बा लेके उतरे, अगर उसके पास प्रॉपर वेपन नहीं है तो आप फाइट नहीं कर सकते। हम कहते हैं कि स्टूडेंट्स जो भी art शुरू करना चाह रहा होता है उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि सबसे पहले उसको बिल्कुल स्टार्ट में ही मटीरियल अवेयरनेस पे बहुत ही बारीकी के साथ जो है उसको लेक्चर्स दिए जाएं, उसको मटेरियल के मुतल्लिक सारी इंफॉर्मेशन दी जाए, उसके बाद मार्केट में वो अपने लिए मटेरियल परचेज़ किए। आपकी स्टेशनरी शॉप्स पे रंग बिरंगे ब्रशेस, रंग बिरंगे पेपर, रंग बिरंगे ईजल्स, हर चीज़ कसरत से अवेलेबल है। हमारे ज़माने में जब हमने art शुरू किया तो हम चीज़ों को ढूंढते थे और बड़ी हसरत से art के मैगज़ीन्स में, जो कि संडे मार्केट से पुराने मैगज़ीन्स मिलते थे, उसमें देखते थे और हम कहते थे पता नहीं किस दुनिया की बातें। अब वो सब कुछ आपके दरवाज़े पे आ गया है और आपको अवेलेबल है। लेकिन सवाल ये है कि मैं ये नहीं कहता कि सारा मटेरियल बुरा है, मैं ये कहता हूँ कि सारे मटेरियल में से आपका मटेरियल कौन सा है। इतने सारे ब्रशेस में से जो कि सारे सही ब्रशेस हैं, मगर उस सारे ब्रश में आपका ब्रश कौन सा है। जैसे फॉर एग्जांपल हम चारकोल पे बात करते हैं, नॉर्मली जो भी स्टूडेंट्स चारकोल को हम लिख के देते हैं कि आप चारकोल से हम काम करेंगे, तो वो जब शॉप्स पे जाते हैं तो वो मुख्तलिफ महंगे ब्रांड का चारकोल ले आते हैं, जबकि मैं उनको कहता हूँ कि आपने बीस रुपये का नेचुरल चारकोल लेके आना है। इसी तरह ब्रशेज़ में से भी बहुत सारे ब्रशेज़ हैं। जैसे हम आज मटेरियल के इस प्रोग्राम पे हैं तो हम सबसे पहले वाटर कलर के मटेरियल को डिस्कस करेंगे और इस सवाल को मैं बड़ी प्रैक्टिकल तरीके से आपको करके बताऊंगा, समझाने की कोशिश करूँगा कि महंगा सस्ता मटेरियल अच्छे बुरे होने की दलील नहीं है। मेरा मानना यह है कि आपका ब्रश सस्ता भी हो सकता है, आपका ब्रश महंगा भी हो सकता है। सवाल यह है कि आप किस तरह की पेंटिंग करते हैं और आप क्या करना चाह रहे हैं, तो उसके मुताबिक वो मटेरियल होना ज़रूरी है। अगर एटमी जंग है तो आप सोल्ड से नहीं लड़ सकते। इसी तरह मुख्तलिफ मटेरियल हैं तो आपको जो आप करना चाह रहे हैं उसके मुताबिक मटेरियल होना ज़रूरी है। महंगा सस्ता होना अहम बात नहीं है। जैसे हम सबसे पहले हम ब्रश से शुरू करते हैं, वाटर कलर के ब्रश पे आते हैं। तो हम सबसे पहले वाटर कलर की जब हम बात करते हैं तो आपके पास तीन चीज़ें होती हैं जो आपका मेन टूल होता है। सबसे पहले आपका ब्रश, दूसरे नंबर पे आपका पिगमेंट कलर, तीसरे नंबर पे आपकी शीट, आपका पेपर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो हम ब्रश से शुरू करते हैं। देखें, ब्रश जो है आपका, सबसे पहले आपका ब्रश जो है वो शेप वाइज दो किस्म का होता है, ठीक है। हम ब्रश को दो शेप वाइज दो शेप्स में डिवाइड करते हैं। एक आपका राउंड ब्रश होता है और एक आपका फ्लैट ब्रश होता है। इंटरनेशनल टर्म में इसको चीज़ल बोलते हैं और इसको बुलेट कहते हैं। अगर आप कहीं बाहर हैं तो आप कहीं किसी शॉप पे जाएं, आप कहें कि मुझे बुलेट ब्रश चाहिए तो वो आपको राउंड ब्रश आराम से निकाल के दे देंगे। इसी तरह चीज़ल इसको कहते हैं तो चीज़ल आपको आराम से वो दे देते हैं। फिर इसमें डिफरेंट शेप्स हैं। अब ये तो होगी शेप वाइज दो किस्म का ब्रश होता है। उसके बाद आपके पास हर ब्रश, चाहे वो राउंड हो या फ्लैट हो, मटेरियल वाइज दो किस्म का होता है। एक आपका सिंथेटिक ब्रश होता है और एक आपका नेचुरल। फॉर एग्जांपल हम फ्लैट ब्रश को ही ले लेते हैं। फ्लैट में अब आप देखें ये सिंथेटिक ब्रश है और ये आपका नेचुरल ब्रश है। अब नेचुरल ब्रश में और सिंथेटिक में इसी तरह फ़र्क है। फिर राउंड ब्रश में भी आप जाएं तो आपके पास ये बुलेट जो है ये नेचुरल है और ये आपके पास सिंथेटिक है, ठीक है। इसी तरह फिर शीट में जब आप जाते हैं तो शीट भी सिंथेटिक होती है और नेचुरल होती है। फिर पिगमेंट जो है वो भी दो किस्म का होता है। जैसे आपका आ, कलर जो है वो एक ड्राई केक में भी अवेलेबल होता है, मुख्तलिफ ब्रांड्स के ड्राई केक्स आपके पास अच्छे क्वालिटी के हर तरह के जो पिगमेंट्स हैं वो अवेलेबल होते हैं मार्केट में। तो ये आपका ड्राई केक है और उसके बाद आपका वही कलर जो है वो ट्यूब में भी अवेलेबल होता है।
तो बेसिकली हर मटेरियल आपका जो है वो दो तरह के शेप्स में, दो तरह की रेंज में अवेलेबल होता है। अब सवाल ये है कि ऐसा क्यों है, क्यों नहीं एक ही तरह का मटेरियल बना दिया जाता ताकि मसला ही ख़त्म हो जाए? इसलिए कि techniques डिफरेंट हैं। दो, जैसे मैंने कहा कि दो डिफरेंट techniques हैं, इम्पेस्टो है और वॉश टेक्निक है, तो आपके पिगमेंट भी दो तरह के होते हैं। तो इसमें से आपका स्टाइल क्या है, आपका एप्लीकेशन ऑफ मीडियम क्या है, आपकी टेक्निक क्या है, हैंडलिंग किस तरह की है, तो उसके मुताबिक ही आप ब्रश भी सिलेक्ट करते हैं, उसके मुताबिक ही आप कलर भी सिलेक्ट करते हैं, उसके मुताबिक ही आप शीट भी सिलेक्ट करते हैं।
अच्छा अहमद, मुझे ये बताइए कि जो ब्रशेस आपने हमें दिखाए, आ, इनकी शेप्स के फ़र्क से क्या रिज़ल्ट फ़र्क आता है? कैसे हम सिलेक्शन क्या करते हैं?
नहीं, ब्रश की जो शेप होती है वो बेसिकली डिपेंड करती है कि आप paintings के अंदर जो एरिया है उसमें स्ट्रोक किस किस्म का लगा रहे हैं। मसलन अगर लाइन लगानी है, फ्लैट स्ट्रोक लगाना है या कोई एरिया स्काई पेंट करना है, तो किस तरह का एरिया है तो उसके मुताबिक आप ब्रश की शेप चेंज करते हैं, फिर उसका साइज़ चेंज करें। मसलन अगर खुला एरिया है तो अगर आप छोटे ब्रश से डील कर रहे हैं तो वो जितनी देर में आप कवर करेंगे तो वो कलर चूँकि शीट ड्राई कर रही होती है तो उतनी देर में आपका कलर जो है वो उतनी उसके अंदर सॉफ्टनेस नहीं रहेगी। इसी तरह छोटे एरिया में बड़े ब्रश के साथ बहुत सारे लोग नहीं डील करते, तो जो ब्रश की शेप होती है वो दरअसल आपके paintings के एरिया पे डिपेंड करता है। लेकिन असल सवाल ये है कि सिंथेटिक और नेचुरल ब्रश में से आपकी सिलेक्शन क्या होनी चाहिए। होता क्या है कि मैं कहता हूँ कि बेसिकली एक अच्छे फ़न पारे के लिए चार मुख्तलिफ ऑब्जेक्ट्स होते हैं या मेन पिलर्स हैं जिन पे आपका art पीस तैयार होता है। आपका ब्रश, आपका कलर, आपकी पेपर और आप खुद। इन चारों के दरमियान बेस्ट हार्मनी से ही एक अच्छा मास्टरपीस तैयार होता है। अब देखें, सिंथेटिक में और नेचुरल में ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट बारीक चीज़ है। अगर हम वक्ती तौर पे कलर को थोड़ा सा दरमियान से निकाल दें, ब्रश और शीट पे रहते हैं। अगर आपकी शीट जो है वो नेचुरल आपने ली है, हैंडमेड शीट है, जैसे मुख्तलिफ ब्रांड की अभी मैं आपको दिखाऊंगा, और आपने ब्रश लिया सिंथेटिक, होता क्या है कि सिंथेटिक ब्रश चूँकि प्लास्टिक होता है तो प्लास्टिक में जब आप कलर पानी के अंदर डिप करके निकालते हैं तो ब्रश एक अपने शेप या अपने साइज़ के हिसाब से उतना कलर जो है वो होल्ड कर लेता है। उसके बाद जब आप शीट पे ब्रश को रखते हैं तो अगर नेचुरल शीट हुई और सिंथेटिक ब्रश हुआ तो होगा क्या कि नेचुरल शीट के अंदर कलर्स को जज्ब करने की या सक करने की सलाहियत बहुत ज़्यादा होती है और उसके मुकाबले में ब्रश के अंदर कलर को होल्ड करने की सलाहियत कम होगी। तो होगा क्या कि जो ही आप शीट पे ब्रश को रखेंगे तो शीट सारा कलर जो है वो सक कर लेगी इसके अंदर से, चूँकि ये प्लास्टिक है, ये होल्ड नहीं कर पाएगा। अगर आप लेंथी एक स्ट्रोक खींचना चाह रहे हैं तो वो जो आपने खींचना था वो कलर सारा उधर रह गया और उसके बाद आपके पास कलर ब्रश में नहीं रहेगा, तो आप वो बेस्ट लाइन या वो स्ट्रोक उस लेंथ में नहीं लगा सकते। इसी तरह अगर आपने ब्रश नेचुरल लिया और शीट आपके पास सिंथेटिक है, अब सिंथेटिक शीट का मतलब ये होता है कि मशीन मेड शीट, उसके अंदर एक उसको पल्प को की को होल्ड करने के लिए उन्होंने केमिकल्स डाले होते हैं। तो सिंथेट जो नेचुरल ब्रश है उसमें कलर को होल्ड करने की सलाहियत ज़्यादा होती है। अब वो जब आप शीट स्लिपरी है, आप उसको खींच रहे हैं तो वो शीट उसमें से कलर ले नहीं रही, तो वो आपका मोस्टली स्ट्रोक ड्राई जाता है। तो ये बड़ी टेक्निकल बातें हैं, इन चीज़ों का जो है वो paintings की क्वालिटी पे, आपके स्ट्रोक पे, इन चीज़ों का बड़ा फ़र्क पड़ता है। तो आप जब भी ब्रश लें तो बहुत सोच समझ के लें कि आप एक्चुअली मटेरियल क्या ले रहे हैं। अब देखें नेचुरल जो ब्रश है ये बहुत सॉफ्ट होता है। मसलन नेचुरल, अब जैसे ही मेरे पास ये जो ब्रश है पेलिकन का ब्रश है, 94 से ये ब्रश मेरे साथ है। 94 में अपनी स्टडी कंप्लीट होने के बाद मुझे अब्बू ने ये सेट गिफ्ट किया था और अपना सारा ऑलमोस्ट कैरियर अब तक मैंने इस इन्हीं इसी सेट के साथ पेंट किया है। वाटर कलर ब्रश आपका जो है वो आपकी लाइफ टाइम इन्वेस्ट होती है। अगर आपने इसको संभाल लिया तो ये ब्रश कभी नहीं घिसता और कभी ख़राब नहीं होता। इसकी केयर करनी बहुत ज़रूरी होती है, इसलिए आप इसको संभाल के रखें। इसी तरह ये विंसर एंड न्यूटन का मेरे पास ब्रश है, ये सिंथेटिक ब्रश है, मगर निस्बतन बाकी ब्रांड्स में से ये ब्रश सिंथेटिक ब्रश भी नेचुरल के बहुत रियल नियर है, इसलिए हम मोस्टली हम इस ब्रश को प्रेफर करते हैं कि ये विंसर एंड न्यूटन का जो ब्रश है कॉटमैन, अगर आपको नेचुरल अवेलेबल नहीं है तो आप इस पे चले जाएं बहुत आराम से।
अहमद, ये एक इम्प्रेशन है जनरली कि art materials इंतहाई एक्सपेंसिव होते हैं और बहुत सारे लोग हैं जिनमें नेचुरली बड़ा टैलेंट है पेंट करने का, बट उनके पास रिसोर्सेज नहीं हैं। तो अगर कोई अफोर्ड नहीं कर पाता to invest in natural brushes, तो सिंथेटिक के साथ क्या वो वो रिज़ल्ट हासिल कर पाएगा?
देखें, मैं आ, ये बड़ा अहम सवाल है।
जैसे मैंने कहा ना, आपके तीन मेन इन्वेस्ट्स होती हैं, पेपर पे, कलर्स पे और ब्रश पे। तो मैं अक्सर स्टूडेंट को कहता हूँ कि अगर आपको कंप्रोमाइज़ करना है तो सबसे पहला कंप्रोमाइज़ आप कलर पे करें, ठीक है। आपका कलर किसी लो ब्रांड का भी हुआ ना तो वो चल जाएगा। दूसरा कंप्रोमाइज़ आप ब्रश पे कर लें, जैसे कुछ सस्ते ब्रश जो हैं अवेलेबल हैं, जैसे ये बहुत सस्ता ब्रश है, इंतहाई सस्ता ब्रश है, लेकिन नेचुरल है, गुलहरी के बालों का बना हुआ है, इसलिए हम इसकी शक्ल व सूरत पे नहीं जा रहे। ये बज़ाहिर अब इस ब्रश के मुकाबले में आ, उतना अच्छा ब्रश नहीं है, बहुत ही एक भद्दा सा ब्रश लगता है, लेकिन ये इस ब्रश से इसलिए बेहतर है कि ये सिंथेटिक है और ये नेचुरल है। ये इस ब्रश से कई गुना ज़्यादा महंगा है। ये नेचुरल ब्रश है, लोकल मेड है, मगर हमें इससे ये रिज़ल्ट बेहतर दे सकता है। शीट पे हम कभी कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते, वाटर कलर में स्पेशली, क्योंकि वाटर कलर एक ऐसा खेल है कि प्रॉपर ग्राउंड पे ना खेला गया तो ये कभी रिज़ल्ट नहीं देगा। जैसे हॉकी और क्रिकेट में, या आप क्रिकेट गली मोहल्ले में शाम को सड़क पे भी ईंटें रख के खेल लेते हैं, मगर हॉकी नहीं खेल सकते आप। उसके लिए आपको प्रॉपर साइज़ में प्रॉपर ग्राउंड ही चाहिए। क्यों कि वाटर कलर में क्या होता है कि वाटर कलर में शीट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, ठीक है। मुख्तलिफ़ किस्म के पेपर्स अवेलेबल हैं, मुख्तलिफ़ टेक्सचर्स में अवेलेबल हैं, जो बज़ाहिर लगते हैं कि आपको वाटर कलर है, मगर एक्चुअली वाटर कलर शीट्स नहीं होती। जैसे शीट्स के ऊपर लिखा भी होता है वाटर कलर, मगर वो वाटर कलर शीट्स नहीं होती। इसी तरह वाटर कलर के लिए शीट, जैसे मैं कह रहा था कि इसलिए इम्पोर्टेंट है कि वाटर कलर में आपने 50% काम करना होता है, 50% नेचर ने काम किया होता है। जैसे स्केचिंग में और वाटर कलर में एक बुनियादी चीज़ कॉमन ये है कि आपके पास ये 100% लाइट मौजूद है पेपर पे, आपने सिर्फ शेडोज लगाने हैं और जहां लाइट है वो एरिया छोड़ते हुए जाना है, ठीक है। तो जब आपको वाइट एरिया लाइट जहां जहां है वो छोड़नी है, बेसिकली paintings तो शेड एंड लाइट के कॉम्बिनेशन का नाम है। आपको किसी ऑब्जेक्ट पे लाइट देनी है और फिर शेडो देना है तो वो ऑब्जेक्ट निकल आता है। तो ऑयल कलर में या इम्पेस्टो टेक्निक में ये होता है कि आपको लाइट भी लगानी है और डार्क भी लगाना है, जबकि वाटर कलर और स्केचिंग में आपको लाइट नहीं लगानी, सिर्फ डार्क लगाना है। तो उससे क्या फ़र्क पड़ा, क्या चीज़ सामने आई कि आपको बेसिकली किसी भी पेंटिंग को बनाने के लिए 50% काम करना है, 50% ऑलरेडी मौजूद है, यानी इस वक्त ये पेपर 100% लाइट है, मैं शेडोज सिर्फ लगाऊंगा तो ऑब्जेक्ट निकल आएगा। इसी तरह वाटर कलर में भी आपने लाइट एरिया छोड़ के सिर्फ शेडोज लगाने होते हैं और वो निकल आता है। अब जो आपने 50% शेडोज लगाने हैं उसमें भी आपने 50% काम करना होता है और 50% आपका शीट रिस्पॉन्स करती है। आपने पानी लगाया, पानी के अंदर एक कतरा कलर का ड्रॉप दे दिया, उसके बाद शीट उस पे अगर अच्छी शीट हुई तो उसको स्प्रेड करती हुई और वो नेचुरल रिएक्शन जो होगा उससे आप paintings का रिजल्ट ले लेते हैं। तो इसलिए शीट बहुत इंपॉर्टेंट होती है।
Thank you Ahmed. आज के लिए I think हमने तीन बेसिक चीज़ों पे बात की और I think कि हम फॉलो अप के तौर पर जब हम जाएंगे तो फिर हम एक एक मीडियम को अलहदा अलहदा से uh, लेंगे। ब्रशेस में एप्लीकेशन का तरीका क्या है या पेपर को कैसे आपने ट्रीट करना है।
जी बिल्कुल, इससे बल्कि इससे आगे जब हम बढ़ेंगे तो हम अब इसके बाद हम इम्पेस्टो टेक्निक पे बात करेंगे कि आपके ऑयल या एक्रेलिक के ब्रशेस क्या हो सकते हैं और उसकी सिलेक्शन किस तरह होनी चाहिए। फिर हम ये दोनों जब मटेरियल सेलेक्ट कर लेंगे तो हमें फिर फर्दर मेरा ख्याल है कि ये समझना बहुत ज़रूरी है कि बेसिकली paintings की techniques क्या होती हैं। आपने जो मटेरियल समझ लिया है, अब ये क्यों ज़रूरी है कि इस टेक्निक के लिए ये ब्रश हो और उस टेक्निक के लिए ये ब्रश हो।
Thank you so much. मिलते हैं अगले एपिसोड में जहाँ पे अहमद जो हैं वो थोड़े से और डिटेल में आपको इन मीडियम्स के बारे में बताएंगे।